Hello everybody, my name is Neha Sachdev and I am your English educator at Step Up Academy. So I welcome you to Step Up Academy. और आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, एक बहुत ही कॉमन टॉपिक जो सबको पता होना चाहिए, स्पेसिफिकली अगर आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गई है या फिर आप पोस्ट ग्रेजुएट है या फिर आपने सिर्फ ट्वेल्थ पास करी है और आपको जॉब के लिए अप्लाई करना है, तो आपको ये तीन चीज़ों के बीच में डिफरेंस बहुत अच्छे से पता होना ही चाहिए। I hope आपको समझ तो आ ही गया होगा मैं क्या बत-, मैं क्या बताना चाहती हूँ। जब हमारी पढ़ाई कंप्लीट होती है तो हम क्या करते हैं, चाहे वो स्कूलिंग कंप्लीट हो, कुछ केसेस में ग्रेजुएशन कंप्लीट हो या कुछ केसेस में पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट हो, तो हम क्या देखते हैं, इस एजुकेशन का बेसिक पर्पस क्या है, हम क्यों इतनी एजुकेशन लेते हैं, to get a good job. और जॉब के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें इंटरव्यू देना पड़ता है और इंटरव्यू से पहले हमें क्या करना होता है, तो वहाँ पर एक स्क्रीनिंग प्रोसेस होता है जिसमें हमें अपना, अपनी बेसिक डिटेल्स प्रेजेंट करनी होती है। वो किस फॉर्मेट में होती है और उसको क्या बोलते हैं वो आज हम समझेंगे इस वीडियो में। तो come students, let's start with this very important session and also share all your friends और any one of you who knows कि आपके कोई एक्वेंटेड हैं ऐसे जो जॉब एस्पिरेंट है, जो जॉब ढूंढ रहे हैं, तो उनके लिए ये वीडियो तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, तो उनको शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूले। Thank you very much. जल्दी से अब हम स्टार्ट करते हैं आज का हमारा topic, that is what is the difference between a CV, a resume, no it's resume, because ये फ्रेंच वर्ड से ओरिजिन हुआ है। इसका सही प्रोनाउंसिएशन जो बहुतों को नहीं पता होता और बहुत लोग इसको resume बोलते, तो यहाँ पर मैं एक छोटी सी चीज़ को क्लियर करना चाहती हूँ। Resume स्पेलिंग बिल्कुल सेम होते हैं। ये वाला जिसको हम resume बोल रहे हैं, जो मैंने रेड से लिखा है, इसका मतलब होता है कि फॉर एग्जांपल मैं पढ़ा रही हूँ, मैंने एक छोटा सा पॉज लिया या ब्रेक लिया और फिर उसी ब्रेक के बाद उसी पॉइंट से स्टार्ट करा जहाँ पे मैंने ब्रेक लिया था। जैसे हम रीस्टार्ट बोलते हैं ना, वैसे यहाँ पे होता है resume करना। So come students, let's resume with the class. मान लो मैं आपको पढ़ा रही हूँ और there was an urgent call, मुझे बुलाया गया, I attended for two couple of minutes, मैं वापस आ गई और अब मैं बोलूँगी let's resume with the class और लेट्स रीस्टार्ट, फिर से बोलने के लिए यूज होता है, ठीक है। तो अब हम किसकी बात करें, ये resume नहीं कर रहे हैं कुछ हम यहाँ पर, ये क्या है, रेज्यूमे है। रेज्यूमे क्या होता है अभी हम इस डिटेल्ड वीडियो में बहुत अच्छे से समझ लेंगे, बट अभी के लिए हमें ये समझना है कि इसका राइट प्रोनाउंसिएशन क्या होता है। So it is CV And then comes it is resume और लास्ट वाला आता है Bio-Data. ये तो और ज़्यादा ज़रूरी होता है जब आपने अपनी एजुकेशन भी कंप्लीट कर ली है, आप जॉब भी कर चुके हैं, अब उसके बाद क्या करना है आपको? यस, क्या करना है उसके बाद? शादी। यस, तो यहाँ पे हमारा Bio-Data भी बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है जो हमें पता हो। फाइनल पर्पस तो देखा जाए, हम इतनी अच्छी एजुकेशन लेते हैं, पेरेंट्स इतना अच्छा हमें एजुकेट करते हैं अच्छे स्कूल्स में, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में, और उसके बाद हमारा पर्पस होता है कि अच्छी सी जॉब मिल जाए, सेटल हो जाए हम प्रोफेशनल लाइफ में, और उसके बाद हम धीरे से स्विच करते हैं अपनी पर्सनल लाइफ को सेटल करने में, और वहाँ पे बड़े काम की चीज़ होती है क्या? दैट इज Bio-Data. एग्जैक्टली। तो आज हम इस वीडियो में इन तीनों के बारे में पढ़ेंगे और देखेंगे कि तीनों के फॉर्मेट कैसे होते हैं, क्या डिफरेंस होता है, क्या कॉमन चीज़ होती है और किसका पर्पस क्या होता है, कौन सी चीज़ हमें कहाँ पर यूज़ करनी है, किस तरीके से यूज़ करनी है। So let's not waste much time and immediately start with the session. सबसे पहले आता है हमारा CV, जिसको बोलते हैं करिकुलम वाइटे। करिकुलम V I T A E, इसका स्पेलिंग ये होता है and right pronunciation is vitae. Curriculum vitae in the literal sense it means course of life. तो कोर्स ऑफ लाइफ से हमें समझ में आ रहा है जो भी हमने अभी तक किया है एक डिटेल्ड वे में हम कुछ लिख के सामने वाले को बता रहे हैं अपने बारे में। Now, the meaning of the word indicates some sort of mini version of your life which is briefed in a certain number of pages. आपकी entire life achievements को हम बहुत ही contracted way में, बहुत ही precise या brief way में जब हम किसी के सामने present करते हैं कुछ pages में, तो उसको CV बोला जाता है। Now, indeed, this format is used when we want to describe our life's achievement in a detailed manner. अब ये फॉर्मेट हम CV का फॉर्मेट कब यूज करते हैं? अब ये बताने से पहले, इसको कंटिन्यू करने से पहले मैं एक चीज बताना चाहूंगी, CV, resume और Bio-Data. तो CV का पर्पस अगर मैं बहुत नट शेल में या बहुत ब्रॉड वे में समझाऊं कि क्या होता है, तो CV एग्जैक्टली फ्रेशर्स यूज करते हैं। और अगर आप फर्स्ट टाइम जॉब देख रहे हो तो हमेशा याद रखना कि you have to prepare your CV. आपके पास कोई भी अभी तक वर्क एक्सपीरियंस नहीं है, कोई प्रोफेशनल स्किल्स नहीं है आपके पास, और जब आपने एक जॉब कर ली हो, जब आपको वर्क एक्सपीरियंस कहीं से मिल जाए, उसके बाद में आप प्रिपेयर करते हो Resume. आप ऐसा भी समझ सकते हो कि Resume, Resume का मतलब क्या होता है, जब हमने एक चीज़ कर चुकी है, ब्रेक लिया, फिर आप दूसरी जगह स्विच कर रहे हैं, जैसा कि हमने Resume में देखा था। तो Resume वर्ड से कनेक्ट करके आप Resume को याद कर सकते हो ना। Resume में क्या होता है, एग्जैक्टली Resume बहुत ही प्रिसाइज और कंसाइज होता है। CV की बात करें तो तीन चार पाँच पेजेस का भी हो सकता है, बट Resume मैक्सिमम हमारा तीन पेजेस का होता है और मिनिमम वन पेज का हो, भी हो सकता है, there is no problem in it. और ये मेजरली यूज़ किया जाता है एक्सपीरियंस्ड लोगों के लिए। अगर आपको एक्सपीरियंस है प्रोफेशनल लाइफ में तो आप हमेशा अपना resume बनाएंगे। और ये मेजरली किसके लिए किया जाता है, जिसमें आप अपनी अकेडमिक स्किल्स नहीं, आप अपनी पर्सनल भी नहीं, आप अपनी प्रोफेशनल स्किल्स को, आप अपने एक्सपर्टाइज को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करना चाहते हो, जिसके थ्रू की इंटरव्यूअर को बहुत ईजी ईजीली वो आपको फिल्टर कर सके या इजीली स्किम कर सके और आपके बारे में वो डिटेल में जान सके, जो काम की चीज़ है जो आपको एम्प्लॉयबल बनाएंगे। और लास्ट में आता है हमारा Bio-Data. Bio-Data क्यों यूज़ किया जाता है? ये बहुत ही क्लियर फॉर्मेट होता है जिसमें सिर्फ हमारी पर्सनल डिटेल्स आती हैं बहुत ही क्लियर फॉर्मेट में। पर्सनल डिटेल्स का मतलब आप कैसे like height, health, weight, about your parents and this and that. जो आप मैरिज प्रपोजल जैसे हम बनाते हैं, तो जैसे मान लीजिए हमें किसी को बताना है हमारे लड़के के बारे में, हमारी लड़की के बारे में, तो हम एक फॉर्मल फॉर्मल वे में कुछ बेसिक डिटेल्स लिख देते हैं और वो जो फॉर्मल वे, जो फॉर्मेट होता है उसको हम Bio-Data बोलते हैं। इसमें पर्सनल डिटेल्स आए आती हैं किसकी, लड़के की या लड़की की, that is biodata. So I hope तीनों चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो गई हैं। फाइन, अब हम स्टार्ट करते हैं फिर से यहाँ पर। अब CV, indeed this format is used when we want to describe our life's achievement in a very detailed manner. जब CV का यूज हम तब करते हैं जब हमें अपने लाइफ के बारे में बहुत ही डिटेल्ड वे में चीज़ों को बताना होता है, क्योंकि हमारे पास वर्क एक्सपीरियंस तो कुछ है ही नहीं। Now you can say it is some sort of biography which is accepted for a job proposal and that you are not going to iterate any personal life story which doesn't relate to a job proposal. अब यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ लिखी गई है। You can say it is some sort of biography which is accepted for a job proposal. अब आपको पता है बायोग्राफी क्या होता है, ऑटोबायोग्राफीज क्या होता है, आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा। अगर पर्सन अपने लाइफ के बारे में खुद कुछ लिखता है तो उसको ऑटोबायोग्राफी बोलते हैं कि उसने खुद से अपने लाइफ के बारे में लिखा है। जैसे हिंदी में आप लोग पढ़ते होंगे ना, आ, किसी के बारे में जीवनी जिसे हम बोलते हैं, that is autobiography. और बायोग्राफी क्या होता है, कोई इंसान किसी के लाइफ के बारे में जब कुछ लिखता है तो उसको बायोग्राफी बोला जाता है। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि you can say it is some sort of, जब हम अपनी लाइफ के बारे में डिटेल्ड में लिखते हैं कि हमने ये अचीव करा, ऐसा करा, वो करा, यहाँ से ये सीखा, यहाँ से ये करा, तो ये चीज़ें हम यहाँ पर बोल सकते हैं कि it is some sort of biography which is accepted for a job proposal, and that you're not going to iterate any personal life story. और यहाँ पे हम कोई पर्सनल लाइफ स्टोरीज, कहानियाँ नहीं डालते हैं, ये याद रखना, क्योंकि CV का पर्पस भी बहुत ही फॉर्मल होता है। फर्स्ट टाइम हम जॉब के लिए जा रहे होते हैं तो हम ऐसी चीज़ें हाईलाइट करना चाहते हैं जो हमें एम्प्लॉयेबल बना सके, जिसकी वजह से हमारा सिलेक्शन हो जाए। हम अपनी पर्सनल लाइफ स्टोरीज इंक्लूड नहीं करते हैं। ऐसी अपने हमसे रिलेटेड चीज़ें, अकेडमिक स्किल्स बता सकते हैं, या फिर हमने कुछ ऐसी ट्रेनिंग्स करी, कुछ ऐसे इंटर्नशिप्स करी जहाँ से हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी, स्किल डेवलप हुआ हमारा, हमने कुछ प्रोग्राम, सेमिनार्स, वर्कशॉप्स अटेंड करे, ये सारी चीज़ें। बट हमें अपनी पर्सनल लाइफ स्टोरी नहीं बतानी। It is that is why हमने बोला सम सॉर्ट ऑफ बायोग्राफी है, ये एग्जैक्ट बायोग्राफी नहीं बोल सकते हैं। Uh, and, uh, you're not going to iterate any personal life story which doesn't relate to job proposal. आपको कोई ऐसी पर्सनल डिटेल इंक्लूड इसमें नहीं करनी जिसको, जो जॉब से रेलेवेंट ना हो या फिर आपको एम्प्लॉयबल बनाने में उसका कोई रोल ना हो। Now, it is written in general fashion, and by that it means unlike resume, it is something which is not customized according to the needs of the company but remains more or less the same. ये बहुत मेजर डिफरेंस है between CV, CV and a resume. क्या डिफरेंस बोला कि CV एक बार फिक्स हो जाता है, उसके बाद हम बार-बार चेंजेस नहीं करते हैं। बट resume ऐसा होता है जब भी आपको जॉब के लिए अप्लाई करना है सेकेंड टाइम, तो आप वो सेकंड जॉब की रिक्वायरमेंट के हिसाब से, जॉब नीड के हिसाब से हमेशा इसको रिवाइज और अपडेट कर सकते हो। कुछ चीज़ें प्लस, कुछ चीज़ें माइनस कर सकते हो। दैट इज resume जो इजीली मॉडिफाई हो सकता है every now and then as per the requirement of the job that you are going to apply. तो ये बहुत अच्छे से याद रखना कि जो resume है आप उसको every now and then modify कर सकते हो, बट CV जो होता है वो ऑलमोस्ट सेम होता है, आप कितनी बार भी उसको यूज करो। Now, it is written in general fashion, and by that it means unlike resume, it is something which is not customized according to the needs of the company but remains more or less the same. CV company की नीड्स के हिसाब से नहीं बनाया जाता है। आप अपने because आपके देखो पर्सनल, अ, चीज़ें ही हैं बताने के लिए, पर्सनल आई मीन टू से जो प्रोफेशनली आपको, अ, लाइक, अ, प्रोफेशनली, अ, आपको जज कर सकें या प्रोफेशनली आप कुछ प्रूव कर सको, not, uh, like about your family और something about your very, uh, real और इंटीमेट थिंग्स, वो सब नहीं बताना है। बट येस, ऐसी चीज़ें और वो, अ, ऐसी चीज़ें जो आप, अ, प्रोफेशनली जो आपको इक्विप्ड बनाएँगे, आपको स्किल दिखाने के लिए ज़रूरी हैं। बट ऐसी चीज़ें हमें इंक्लूड नहीं करनी जो हमारी बहुत ही कोर पर्सनल होती हैं।
एट द सेम टाइम हम ये चीज़ों को फिक्स कर देते हैं और बार बार चेंज नहीं करते हैं। It doesn't has anything to do with the need of the employer. Employer की क्या नीड है, जॉब की क्या रिक्वायरमेंट है, उसको इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। बट Resume को बहुत फ़र्क पड़ता है और इसीलिए हम ये कंपनी की रिक्वायरमेंट से इस रिक्वायरमेंट को मैच करते रहते हैं, अप एंड डाउन होता रहता है और Resume में हम नेसेसरी चेंजेस कर सकते हैं as the need. Now here are some important points to be kept in mind जब हमें CV को, अ, ड्राफ्ट करना है या फिर हमें Resume ड्राफ्ट करना है। अगर हमें डिसीजन लेना है कि मुझे CV बनाना है या Resume बनाना है या Bio-Data, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है अबाउट CV जो हमें हमेशा दिमाग में रखने चाहिए। A CV is generally used by college freshers or recent graduates seeking for the job. सबसे important चीज़, CV कहाँ यूज किया जाता है? By college freshers और recent graduates seeking for the job. पहली बार आप अपना work ex-, uh, work experience लेने वाले हो, for the first time आप professional life में enter करोगे, आपका starting journey of your career, यहाँ के लिए हम यूज करते हैं कौन सा word? CV. There is no restriction as to how long your CV should be, but generally a CV contains somewhere approx 3 to 6 number of pages. बहुत ज़्यादा छोटा नहीं होता है, at the same time कोई बुक नहीं है पतली सी, but yes काफ़ी डिटेल्ड होता है। तो approx 3 to 6 pages में आपका CV wind up हो जाना चाहिए। It generally keeps simple to, uh, make it easy for the reader to understand the information. It is generally kept simple. Ideally, ये simple रखा जाता है, बहुत ही simple होना चाहिए, बहुत ही clear और बहुत ही, um, precise होना चाहिए, easy to understand, because अभी first time आप job के लिए जा रहे हो, so it is generally kept simple to make it easy for the reader to understand the information. If your CV, in your CV, you get to explain in depth about your career objective, which is in contrast to resume that is more tailored according to the need of a job where you are applying. तो ये बहुत important point है जो आपको समझ में पहले भी आ गया था, फिर से एक बार अच्छे से समझ लीजिए कि CV में आपको क्या बताना होता है, आपका जो करियर, अ, ऑब्जेक्टिव उसको बहुत डिटेल में समझाना होता है कि आप किस टाइप की जॉब करना चाहते हो, आपका लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव क्या, आपका शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव क्या है, आप अपनी प्रोफेशनल लाइफ में आपका ड्रीम क्या है, आपका रोल क्या है, आपका गोल क्या है, आपका एम क्या है, ये सारी चीज़ें आप CV में इंक्लूड करते हो। But on the, uh, other side if I talk about the resume, तो Resume में हम ये सारी चीज़ें नहीं लिखते बिकॉज हमें कहीं ना कहीं इसको मिक्स एंड मैच करना होता है as per the need of the company. So in your CV you get to explain in depth about your career objective, which is in contrast to resume that is more tailored according to the need of a job where you are applying. A CV is always accompanied by a cover letter which is presented before it. अब मैं यहाँ पे एक पर्सनल रिक्वेस्ट करूँगी, चाहे वो CV हो या फिर वो resume हो या फिर वो Bio-Data, थोड़ा सा हम कंसिडर करते हैं, बट CV और resume को this is my personal request, हमेशा कोशिश करिए जॉब एप्लीकेशन जब भी आप दे रहे हो, एक फ्रेशर दे या फिर एक एक्सपीरियंस पर्सन दे, हमेशा बहुत अच्छा लगता है, बहुत ही वेल एटिकेट्स लगते हैं, बहुत ही डिसेंट, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड लगता है जब भी हम इनके साथ एक कवर लेटर अटैच करते हैं। कवर लेटर बहुत ही सिंपल होता है जिसमें हम ये बताते हैं कि हमें क्या, हमने आपकी एडवर्टीजमेंट कहाँ पे देखी, हमें क्या-क्या पता चला उससे, और हम उसके लिए रेलेवेंट पर्सन है because we possess all the necessary skills and experience and qualification that your job looks for. तो ऐसा करके हम ये छोटा सा एक कवर लेटर, अ, फ्रेम करते हैं, डिज़ाइन करते हैं और CV हो या resume हो दोनों के साथ अटैच करेंगे। कोशिश करिए Bio-Data के साथ भी ऐसा किया जा सकता है, बट अगेन वो बहुत ही इनफॉर्मल पर्पस को फुलफिल करता है, तो वहाँ पे करो या ना करो, that's all up to you. But again if you want to sound very sophisticated, very decent, तो प्लीज़ अटैच इट, वो काफ़ी सोफिस्टिकेटेड साउंड करता है। A CV is always accompanied by a cover letter which is presented before it. CV के साथ हमेशा cover letter present किया जाता है। Same is the case with resume as well. Now, here you go with a, a format, a very brief format about the CV. मैं एक एक चीज़ करके आपको बहुत अच्छे से समझाती हूँ कि CV आपको कैसा डिज़ाइन करना है। तो होप ये तो समझ में आ गया होगा कि सेंटर अलाइन है, आप कैसे है क्या है जल्दी से देख लेते हैं। So here is the curriculum vitae. अब सबसे पहले उन्होंने क्या लिखा, गैबर बी रैक्स एम डी, ये उनका नाम है, ये उनकी प्रोफाइल है, डेजिग्नेशन है। फिर ये उन्होंने क्या लिखा, ये जहाँ पर काम कर रहे हैं उस जगह का नाम है, governor E Murray professor and C को director of pain services, department of anaesthesiology, Texas Tech University health sciences centre. ये उनकी पूरी प्रोफाइल आ गई उनके बारे में, उसका एड्रेस आ गया और यहाँ पे उन्होंने मेल आईडी दी। फिर यहाँ पर आ गई उनकी कुछ पर्सनल डिटेल्स, जैसे कि यहाँ पे उनका date of birth, citizenship, home address, telephone, marital status, ये सारी चीज़ें। और एंड में जहाँ पर वो अभी वर्किंग है, Texas Tech University health science centre, department of anaesthesiology office, और जहाँ पे वो ये एग्जैक्टली उन्होंने अपना एड्रेस बता दिया और ये किस दिन रिवाइज करा, ऐसे लिखे। So this is the very brief format of the CV. CV का सबसे ब्रीफ फॉर्मेट ये है और अगर आपको जितना डिटेल बताना है आप इसको बता सकते हो। मेजरली हमें क्या करना है, जितना भी हमें लाइफ अचीवमेंट्स हैं, हमने जो जो भी अभी अकेडमिकली, अ, गेन करा है वो सारी चीज़ें, आप अवार्ड्स या आपने कुछ अचीव किया, अचीवमेंट्स, अवार्ड्स, या आपने कुछ चीज़ें अटेंड करी हैं, सेमिनार्स, प्रोग्राम्स, वर्कशॉप जहाँ पे आपको हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस है, जहाँ पे आपने कुछ ऐसी चीज़ें अटेंड करी हैं जिससे आपका स्किल डेवलप हुआ है, तो ये सारी चीज़ें आप अपने CV में इंक्लूड कर सकते हैं। This is just a sample, ये ऐसा न, ऐ-, ऐसा नहीं है कि आपको एज इट इज़ यूज़ करना है, बट कई बार क्या होता है एक फ्रेशर स्टूडेंट, उसको कोई एक्सपीरियंस नहीं है, उसको कुछ ज़्यादा बहुत अचीवमेंट्स भी नहीं है, so keep it very simple, very clear. यहाँ पे आ जाएगा जो भी आपने, अ, क्वालिफिकेशन करी है थोड़ा सा उसके बारे में, यहाँ पे आ जाएगा उसका एड्रेस और यहाँ पे आपकी पर्सनल डिटेल्स आ जाएंगी और यहाँ पे आपका रेजिडेंशियल एड्रेस, और फिर इसको वाइंड अप कर दोगे। So this is all about क्या करना है आपके CV के बारे में। बहुत ही क्रिस्प है, बहुत ही प्रिसाइज वे में इसको ड्राफ्ट किया है। Heading with the next important, that is resume. अब resume क्या होता है जल्दी से देखते हैं। सो, uh, जैसे कि मैंने पहले बताया था, ये ओरिजिनेट हुआ है from the French word. So it is a French word which means summary. तो समरी जहाँ पर आ गया वहाँ पर तो बहुत अच्छा लगता है ना, क्योंकि चीज़ें बहुत कंसाइज प्रिसाइज वे में क्लैरिटी के साथ समझाई जाती है। That is resume. So it is a French word which means summary in English. According to its name, it is generally used to summarize all your deeds and skills in a very short number of pages. आपने जो भी अभी तक आप में जो भी स्किल्स हैं, जो भी अचीवमेंट्स हैं, जहाँ जहाँ भी आपने जॉब करी है, क्या सीखा, क्या देखा, क्या लिया आपने, वो सारी चीज़ें बहुत ही कंसाइज वे में, बहुत ही प्रिसाइज वे में आपको कम से कम, अ, पेजेस का यूज़ करते हो आप अपनी प्रेजेंट करते हो। A resume serves the ideal purpose for those people who already have years of experience and are currently looking for a new job. ये एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट, तो यहाँ से हमें समझ में आ गया ये किसके लिए होता है, एक्सपीरियंस कैंडिडेट्स के लिए होता है, और for those who apply for a job in an industry where the skill set matters more than your academic achievement. जहाँ पे स्किल सेट की ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप, अ, कोई ऐसी इंडस्ट्री में जा रहे हो जहाँ पे टेलर्ड मेड चीज़ें होती हैं, जहाँ पे मैन्युअली काम किए जाते हैं, you have to be very perfect, very fine in your approach, तो वहाँ पे उनको एकेडमिक क्वालिफिकेशन से बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं होता, but yes about your skill, about your, uh, about, uh, how you do that thing, do you have any experience about it और नॉट, जहाँ पे स्किल्स की ज़्यादा बात होती है वहाँ पर हम resume का यूज़ करते हैं। ये सेकंड पॉइंट है स्किल सेट की जहाँ पे, अ, रिक्वायरमेंट होती है, या फिर जहाँ पे आपको ऑलरेडी नंबर ऑफ ईयर्स का वर्क एक्सपीरियंस हो और आप अभी एक नई जगह पे स्विच करना चाहते हो। This is the first purpose of resume.
Uh, for or those or for those who uh, who apply for a job in industry where the skill set matters more than your academic achievements, जहाँ पे academic achievements का बहुत ज़्यादा contribution नहीं होता है as compared आपकी practical skills कितनी हैं, उन आप कितने employable, आप कितने productive results देखते दे सकते हो, इनका ज़्यादा मैटर होता है या इनसे ज़्यादा इफेक्ट होता है। तो ये सारी चीज़ें इंक्लूड होती हैं हमारे एक resume में। A resume, unlike other two formats, is very rich in content and is used more oftenly as it points out the essential skills and experiences. अब क्या बोला, resume unlike other two formats, जैसे हमने देखा CV का, अभी हम आगे देखेंगे bio-data का, is very rich in content. सबसे अच्छा content, जो rich content होता है, देखो अगर हम CV की बात करें तो बहुत ही basic होता है because उसमें academic चीज़ों के बारे में ज़्यादा highlight किया जाता है, बट resume आपको एग्जैक्टली कम से कम समय में बहुत ही प्रिसाइज वे में आपको एम्प्लॉयबिलिटी के बारे में आप ये बताने के लिए कि आप कितने प्रोडक्टिव, आपके स्किल्स कितने अच्छे हैं, इसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, अ, resume का यूज़ करते हैं। इसीलिए बोला कि it is very rich in content and is used more oftenly as it points out the essential skills and experiences that you have while saving a lot of time on the part of the recruiter to skim through the details. आपके लिए तो अच्छा होता ही है because बहुत समराइज्ड वे में आप अपनी एम्प्लॉयबिलिटी के बारे में बता देते हो। On the same side recruiter के पर्सपेक्टिव से भी बहुत ईजी होता है because उनके लिए स्किम करना, स्किम करना लाइक, uh, गो थ्रू करना, ग्लांस करना कि इसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट है, ओके ये स्किल बहुत अच्छा है, ये स्किल है, he is this skill in this, he has, uh, he has a good, he is good, good in this और she is good in this and that. तो इस स्किलफुल एम्प्लॉय को सिलेक्ट करना बहुत ही कम से कम समय में is very good under the resume category. तो resume ना ही सिर्फ कैंडिडेट के लिए अच्छा होता है बल्कि एम्प्लॉयर के लिए भी बहुत अच्छा होता है because उनको ईजीली वो, अ, आपकी एप्लीकेशन के थ्रू आपको स्किम कर सकते हैं और जस्टिफाई कर सकते हैं that you are relevant और नॉट। अब यहाँ पे हम, अ, देखते हैं इसका मीनिंग क्या है। So a CV generally is written when you have to describe your whole life, but a resume is written where you only showcase those things which will impress your recruiter as to why you are better than the rest of the employees. बहुत सिंपल सी बात थी। CV हम कब लिखते हैं? Written when you have to describe your whole life, जब आपको अपनी पूरी लाइफ के बारे में आपको बताना होता है बहुत ही डिटेल्ड वे में, और इसीलिए 3 टू 6 पेजेस तक जाता है आपका CV. But Resume ऐसा नहीं होता, resume बहुत ही कस्टमाइज्ड होता है as per the requirement of the job, as per the need of the company. हम उसको ट्विस्ट एंड टर्न कर सकते हैं और फिर प्रेजेंट करते हैं। तो अगर हम बात करें resume के, it is written where you only showcase those things which will impress your recruiter. आप वो चीज़ें नहीं बताते जो सामने वाला, सामने वाला को जिसमें इंटरेस्ट नहीं है वो जानना नहीं चाहता। एज टू वाई, और आप ये प्रूव करते हो कि आप कैसे दूसरे से बेटर हो, आप कितने ज़्यादा स्किल्ड हो, और वही आपको जस्टिफाई करना होता है इन योर resume. तो resume बहुत ही इन्फ्लुएंशियल चीज़ है जो आपको एम्प्लॉयबल बनाने में हेल्प करता है। Now let's look at some meaning और फिर डिस्कस करेंगे about the important points to be kept in mind while making a और drafting a resume. So a resume usually goes up to one page and at the max up to three pages. No one has time to read through lengthy resumes, and also a large resume doesn't serve its purpose of being precise and accurate in the information. तो यहाँ पे क्या बोला, resume usually goes up to one page and at the max three page. Maximum आप थ्री पेजेस का बना सकते हो, मिनिमम वन का भी चलेगा। CV में हमने क्या देखा था कि थ्री टू सिक्स, तो यहाँ की जो अपर लिमिट है वो वहाँ की लोअर लिमिट है थ्री टू सिक्स, और यहाँ पे मैक्सिमम थ्री, उससे ऊपर आप resume नहीं बना सकते हो बिकॉज किसी एचआर रिक्रूटर के पास इतना टाइम नहीं होता कि इतने सारे पेजेस को टर्न करके देखे और फिर वो आइडेंटिफाई करे कि कौन राइट कैंडिडेट है, जब इतनी लंबी लंबी लाइंस लगी होती हैं of candidates. So no one has time to read through your lengthy resumes, and also a large resume doesn't serve its purpose of being precise and accurate in the information. और सबसे बड़ी चीज, जो resume का जो पर्पस होता है एक्यूरेट प्रिसाइज, वो तो फुलफिल ही नहीं होगा जब आप उसको लेंदी बना दोगे, और वो फ्रूटफुल तो होगा ही नहीं। So there is no sense of lengthy और a detailed resume. Keep it very short, very concise, precise, but make sure that it should match with the need of the company or the recruiter. You need to make sure that your resume is eye-catching, and but at the same time it should be elegant enough so that the reader can easily skim through essential information. आपका resume हमेशा आई कैची होना चाहिए, अट्रैक्टिव होना चाहिए, अपील करे सामने वाले को कि एटलीस्ट रीड तो किया जाए उसको। But at the same time हमें ये ध्यान रखना है कि वो काफ़ी डिसेंट हो अपनी अप्रोच में, सो that जितनी भी इंफॉर्मेशन आप उसमें इंक्लूड करना चाहते हो अपने बारे में वो क्लियरली समझ में आ जाए। जब क्लियरली समझ में ही नहीं आ रहा कितना हमने आई कैची अट्रैक्टिव बनाया तो उसका कोई सेंस नहीं है। So keep both the things in mind at the same time. Now Moving with the next point. In a resume, you can write your achievements and other events in two format. अब यहाँ पे क्या बोला, resume में आप क्या कर सकते हो, you can write your achievements and other events in two formats. You can either arrange them in reverse chronological order. अब ये chronological order होता क्या है? So, चीज़ों को जब हम systematically arrange करते हैं, एक order में arrange करते हैं, चाहे वो increasing हो या फिर वो decreasing order हो, किसी भी orderly तरीके से चीज़ों को अरेंज करना। फॉर एग्जाम्पल मैं पहले बताऊंगी मैंने टेंथ में इतने परसेंटेज थे, ट्वेल्थ में इतने थे, फिर मैंने फर्स्ट जॉब यहाँ पे करा, सेकंड जॉब यहाँ पर करा, थर्ड जॉब, या तो इंक्रीजिंग ऑर्डर हो सकता है या फिर रिवर्स क्रोनोलॉजी डिक्रीजिंग। अभी मैं कहाँ पे जॉब कर रही हूँ, इससे पहले मैं कहाँ जॉब करती थी, उससे पहले मैं कहाँ थी, तो ऐसे रिवर्स क्रोनोलॉजी भी हो सकती है। बोथ आर एब्सोल्युटली एक्सेप्टेबल, इसमें कोई भी फ्लॉ नहीं है। So two formats, one you can either arrange them in reverse chronological order to make sure that your experiences and skills are relevant to present, or you can write them under functional order. दूसरा क्या बोला है, या तो हम इसको functional order में लिख सकते हैं where you can explain your skills under the lights of how it will help to fulfill the job requirement. आपने देख लिया उनकी तीन job requirement है, student should be multitasking, student should be hard working, student should be able to work under pressure. आपने तीन points को लिया और तीनों के साथ आपने बता दिया कि यहाँ पर मैंने ऐसे किया था, तो जस्टिफाई कर दिया कि I can work under pressure. दूसरे में आपने बताया कि हार्ड वर्किंग हूँ, कैसे जस्टिफाई करा फ्रॉम कोई प्रीवियस एम्प्लॉय का जहाँ पे आप पहले जॉब करते थे, वहाँ से आपने कुछ एक्सपीरियंस ले लिया, वो ऐड कर दिया, तो आप ऐसे भी कर सकते हो। या फिर सिंपल रखने के लिए जो हमेशा जस्टिफाई हो जाए, I would request you go with reverse chronological और अरेंज क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर, कोई भी ऑर्डर करो, but I think this is more convenient every time. ये भी ठीक है, बट आपको हर बार इसको कस्टमाइज करना पड़ेगा। If you are good in that, go ahead. Now, where you can explain your skills under the lights of how it will help to fulfill the job requirement. Both are accepted. This is more convenient. If I talk about the functional order, थोड़ा सा time, uh, थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग होता है। वाई सो? बिकॉज हर एम्प्लॉयर uh, की, हर जॉब की अलग अलग रिक्वायरमेंट होती है। आप पहले उसकी रिक्वायरमेंट को uh, पहले फाइंड आउट करते हो और फिर उससे मैच करते हो, फिर उसको जस्टिफाई करते हो, तो हर बार आपको ऐसा करना पड़ेगा। So this is bit time consuming activity, but in case you feel this is more helpful in your personal case, you can go ahead with it. There is no point of right और wrong. Now, next point, many people prefer to write a functional resume, although in no way should one skip keeping chronological order in mind.
बहुत सारे ऐसा लोग ऐसे लोग हैं जो प्रेफर करते हैं फंक्शनल resume because ये एग्जैक्टली बहुत ही क्लियरली बता देते हैं, सर आपकी तीन रिक्वायरमेंट थी वो तीनों में जस्टिफाई करता हूँ, तो बहुत अच्छे से ब्रिज कर देता है एक कैंडिडेट को विद द कंपनी। बिकॉज देखो कंपनी की रिक्वायरमेंट थी और कैंडिडेट ने तीन बता दी, जो तीन उनकी थी वो तीन इनने बताया, बहुत अच्छे से कनेक्ट कर देता है, गैप को फिल कर देता है। बट अगेन यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट चीज लिखी है, many people prefer to write a functional resume, although in no way should one skip keeping chronological in mind. ये जानते हुए कि बहुत सारे लोग इसको प्रेफर करते हैं functional order of resume, but you should not forget that chronological order कैसे होता है, और because मोस्ट फॉर्मल है और एवरी टाइम पर्पस को सर्व करता है। One thing that strikingly makes resume different from other formats is its practicality in use. जितना हो सके उसको प्रैक्टिकल बनाइए, because resume जाना जाता है अपनी प्रैक्टिकल नेचर की वजह से। सॉरी, जितना ज़्यादा फ्रेंडली होगा, जितना प्रिसाइज होगा, जितने अच्छे से जॉब रिक्वायरमेंट को जस्टिफाई करेगा, मैच करेगा, उतना ज़्यादा फ्रेंडली आपका resume बनेगा। And try to make it as much practical as much you can. With the advancements of technology, it has now become even more efficient to choose the right candidate out of thousands of applicants, which also introduces us to the concept of using keywords and SEO optimized resume. अभी बहुत अच्छा एक नया कॉन्सेप्ट आया है आजकल, that is SEO optimized resume. ये क्या चीज़ है? देखो डिजिटाइजेशन बढ़ता जा रहा है with the advancements in the field of technology, तो चीज़ें बहुत बहुत ज़्यादा एडवांस हो गई, बहुत ज़्यादा इम्प्रूव हो गई हैं। अब पहले क्या होता था कि, अ, पहले हम लोग CV को ड्रॉप करते थे या resume को ड्रॉप करने जाते थे ऑफिस में, फिर एचआर एक एक करके सबको शॉर्ट लिस्ट करता था, फिर कॉल होते थे, फिर, अ, वॉक-इन्स होते थे, तो बहुत बड़ा प्रोसेस था। बट अब चीज़ें बहुत ईजी हो गई। जैसे आप लोगों को पता होगा लिंक्डइन एक प्र-, अ, एक ऐप है या एक वेबसाइट है जिसके थ्रू अक्रॉस द ग्लोब आपको एम्प्लॉयज़ और एम्प्लॉयर्स कॉमन प्लेटफॉर्म पे मिलते हैं, जिसके थ्रू एम्प्लॉयज़ अपने, अ, ये जो कॉन्सेप्ट लिखा एसईओ ऑप्टिमाइज्ड resume उनको प्रेजेंट कर सकते हैं, एचआर उनको चेक करते हैं और तुरंत चीज़ों को, अ, स्क्रूटिनाइज कर सकते हैं। So this is very easy process. ये क्यों हो गया है? डिजिटाइजेशन की वजह से, चीज़ों को ईजी करने के लिए, स्मूथ और एक्सेसिबल बनाने के लिए। So once again let's read with the point, with advance, with the advancements in the field of technology, it has now become Even more efficient to choose the right candidate out of thousands of applicants, which also introduces us to the concept of using keywords and SEO optimized resume. अब SEO optimized resume ये ऐसे वर्क करता है जैसे मान लीजिए by profession I am a teacher, तो मेरे जो कीवर्ड्स होंगे resume में वो होंगे teacher, English educator, verbal, non verbal trainer. अब मैंने इतना सारा लिख दिया और जब कोई एचआर को ऐसे कोई कैंडिडेट की नीड होगी तो resume में जाएगा और वो कीवर्ड्स को टाइप करेगा जो एचआर को चाहिए होगी और मेरे resume में वो कीवर्ड मैच करेगा तो वो मुझे डायरेक्टली कॉल कर लेंगे। तो कितना इजी प्रोसेस हो गया। तो कीवर्ड से वो मैच कर लेते हैं। This is what SEO optimized resume. SEO क्या होता है? ये जो जो ऑप्टिमाइजेशन का काम करते हैं, एग्जैक्टली जो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजर इनका फुल फॉर्म होता है। S stand for search engine optimizer. कोई भी वेबसाइट को जब ये मैनेज करते हैं तो ये देखते हैं कि कौन से, कैसे लोग, कैसी ऑडियंस किन चीज़ों को सर्च करती है और अकॉर्डिंगली वो उन चीज़ों को मैनेज करते हैं। तो अब इनका काम क्या होता है, एसईओ ऑप्टिमाइज्ड resume. तो इनके द्वारा हम ऑप्टिमाइज कराते हैं अपने resume को और फिर नीड्स मैच होती है and then we are justified. तो ये होता है all about SEO optimized resume. This is the uh, format of how you can draft a resume. इसमें फोटो लगा सकते हो, that sounds very formal and very professional, but again it's not mandatory. कोई रूल नहीं है कि resume में फोटो होनी ही होनी चाहिए। If you can put one, that is very outstanding. So try to put one if you don't have any objection. फिर सबसे पहले आया आपका नाम, और यहाँ पे ये जो मैं आपको बोल रही थी ना कि ये जो है डेटा एंट्री स्पेशलिस्ट, ये हैं हमारे कीवर्ड्स जो एसईओ जब वो लोग सर्च करते हैं तो ये कीवर्ड्स मैच होने चाहिए। So this is the keyword data entry specialist. और यहाँ पे उनका पूरा आया गोल, या फिर आप बोल सकते हो करियर ऑब्जेक्टिव, वर्क एक्सपीरियंस, उन्होंने कहाँ कहाँ पे काम किया। तो ये रिवर्स क्रोनोलॉजी में है। सबसे पहले वो अभी करंटली कहाँ पे वर्किंग है वो उन्होंने लिखा, उसमें क्या क्या करते हैं, ये करते हैं, ये करते हैं, ये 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 करते हैं। इससे पहले भी वो डेटा एंट्री स्पेशलिस्ट थे, बट इस कंपनी में थे, इस ड्यूरेशन से में उन्होंने सर्व करा, वहाँ पे उन्होंने क्या क्या किया, ये काम किया। फिर उनकी आ गई यहाँ पे क्वालिफिकेशन, फिर उनको कुछ कुछ अवार्ड्स एंड रिकग्निशन मिले वो बताया। इंटरेस्ट क्या, मेडिटेशन, कैलिग्राफी, सेलिंग और सस्टेनेबिलिटी, उन्होंने इमेजेस के थ्रू देखी कितना अट्रैक्टिव आई कैची बनाया है। और यहाँ पे आ गई फोटो के नीचे उनकी पर्सनल डिटेल्स, जैसे कि सबसे पहले मेल आईडी, अगर कोई भी आप कहीं पे आप resume फॉरवर्ड करोगे या resume अपना फॉरवर्ड करोगे तो आपको कैसे गेट बैक करेंगे, through your mail ID, contact details. ये देखो लोकेशन के लिए फ़ोन नंबर, ईमेल, कितने अच्छे से सिंबल्स का यूज़ किया। लिंक्डइन पे उनकी प्रोफाइल है वो बताया।
और यहाँ पे, अ, उन्होंने अपनी स्काइप की आईडी बताई। फिर एरियाज ऑफ एक्सपर्टीज उन्होंने ऐसे करके बताया, languages known English, Spanish, French और जर्मन। तो कैसे उन्होंने बताया, इंग्लिश में फुल प्रोफिशिएंट है, स्पेनिश में इतने हैं, सेम फ्रेंच में, जर्मन में बस इतने ही प्रोफिशिएंट है। So how well it is design, कितना सिंपल, कितना क्लियर और प्रिसाइज, बहुत ज़्यादा लोडेड नहीं है कि यहाँ पे हमने 10-10 डिटेल्स बता दी, यहाँ पे हमने 12 डिटेल्स, इट्स नॉट लाइक दैट। बहुत ही समराइज्ड वे में हमने अपनी इंफॉर्मेशन, प्रोफेशनल क्वालिफिकेशंस को हमने बताया है, अपने स्किल्स के बारे में बताया, because it is all about skill areas of expertise. ये स्किल्स है उनके, और मेजरली यहीं पे हमें पता चल गया था कि डेटा एंट्री स्पेशलिस्ट है, यहाँ यहाँ पे उन्होंने सर्व करा है, रिवर्स क्रोनोलॉजी को फॉलो करा है, कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो उन्होंने अपनी प्रीवियस ऑर्गेनाइजेशंस में करी हैं जो वो बताना चाहते थे। इसके बाद क्वालिफिकेशन और कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें उनके बारे में जो आपको पता होनी चाहिए एज एन एम्प्लॉयर, तो वो भी उन्होंने बता दिया। और लास्ट में उनके इंटरेस्ट क्या है जो होपफुली कहीं ना कहीं काम आए कंपनी के। और यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स आ गई बहुत ही प्रिसाइज, बहुत ही क्रिस्प वे में छोटी छोटी इमेजेस के साथ। So just see the overall format and I would request you उसको कैप्चर कर लो, ये बहुत ही प्रैक्टिकल है। And I would request you कुछ भी ना समझ में आए, कहीं मत जाना, इसको एज इट इज अपने फॉर्मेट में यूज कर लो। It is the best one that I personally vouch for और I would recommend for. So I hope it is very clear. बहुत ज़्यादा समझना नहीं है, नहीं समझ में इसको पॉज करो, कैप्चर कर लो, ऐसा अपना बना लो, डन विद द टास्क। ना अब हम आते हैं बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट पे। थर्ड पार्ट जो है हमारा Bio-Data. डाटा मत बोलना, डाटा हिंदी वर्ड होता है, data, date, D A T E, date, data से बना है डाटा, और डेटा से डेट से बना है data. Fine. So biodata stands for biographical data. It is an archaic version of resume and CV. In a literal sense, it means about life and events. Used in earlier days, uh, this now restricts in use to only certain places. पहले काफ़ी यूज़ हुआ किया जाता था, बट अब मॉडर्नाइजेशन काफ़ी हो गई है, तो अलग-अलग सैम्पल्स हो गए अलग-अलग चीज़ों के, तो ये अभी रिस्ट्रिक्टेड है in use to only certain places. ये सिर्फ हैंडफुल जगह पर ही यूज़ किया जाता है। और जो सबसे पॉपुलर है, जो मैं आपको बता चुकी हूँ, as you can derive from its name, it is use to learn about a person in detail. आपको किसी पर्सन के बारे में पर्सनली बहुत ज़्यादा जानना है, so refer biodata. Now The above two are also for that purpose. It is more relevant where you need to provide your personal information. अगर हम देखें CV में तो बहुत ज़्यादा पर्सनल इन्फॉर्मेशन वाला टच नहीं था, resume में तो बिल्कुल भी नहीं होता। तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन जाननी हो तो रेफर Bio-Data. अगर आपको प्रोफेशनल इंफॉर्मेशन चाहिए हो, सो गो फॉर resume. और आपको, अ, लगता है कि अभी इसको ज़्यादा प्रोफेशनल एक्सपीरियंस नहीं होगा, एट द सेम टाइम आपको उसकी पर्सनल लाइफ भी नहीं जाननी, so go with CV. I hope it's very clear. Okay, so, uh, the above two are, uh, also for that purpose. It is more relevant where you need to provide your personal information. It is due to this nature of biodata that nowadays it restricts to government works, other government institution where you need to provide your details. तो इसीलिए ये restricted है, government organizations आजकल biodata को accept नहीं करते। Of course ये outdated हो गया because और formats आ गए, CV आ गया, resume आ गया, तो biodata के साथ वो क्यों जाएंगे और ये हम use कहाँ करेंगे? मैरिज पर्पस के लिए। सो, जल्दी देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको बिल्कुल पता होने चाहिए फॉर Bio-Data ड्राफ्टिंग। अब biodata usually consist of your data like your name, your age, your academic details, caste, creed, gender, other sensitive information which you may otherwise not disclose to others. कुछ ऐसी पर्सनल चीज़ें जो आप बाकी लोगों को ना बताना चाहो, बट यहाँ पे तो शादी का सवाल है, बताना तो पड़ेगा। So you must be careful when you are submitting such information and make sure that the information will be secured and protected in every manner. Unlike, सबसे अच्छा सिक्योरिटी का पर्पस है पीडीएफ में कन्वर्ट करके दो, and this is my recommendation कि CV हो, resume हो या Bio-Data हो, ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन को प्लस या माइनस ना कर सके। इसीलिए हमेशा go with the PDF formats, non convertible होते हैं इसीलिए। Unlike other formats, a biodata doesn't have much in terms of formatting, and in most of the cases, the format provides by the institution. This makes it easy to collect data in every sequential manner. इसका कोई as such format नहीं होता। Old time में, previous time में जब ये use किया जाता था तो कंपनी का एक फॉर्मेट होता था जिसमें हमें इंफॉर्मेशन को पुट करना होता था उनके हिसाब से, जैसे उन्होंने शीट्स बनाई थी जिसमें इंफॉर्मेशन वो इसी फॉर्मेट में चाहते ताकि उनकी शीट्स में वो चेक कर सके, तो वो इसी फॉर्मेट में हम भर के देते थे। That was the biodata. But अभी ये बिल्कुल ऑब्सोलीट जैसा हो गया, आउट हो गया मार्केट से, तो ये हाईली यूज नहीं होता, नीदर कोई रिकमेंड करता है। अब biodata can range from about 1 to 3 pages, एक से 3 पेजेस का भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। बट हमेशा जितना भी रिटन कम्युनिकेशन है कोशिश करिए कि keep it as short as possible, because सामने वाले का इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा डिटेल चीज़ें पढ़ने में नहीं होता है। जितना कम से कम शब्दों का रखेंगे, यूज़ करेंगे उतना ज़्यादा क्लैरिटी होगी। So make it very clear, at the same time complete होना चाहिए। सो, uh, A biodata can range from about 1 to 3 pages depending on the quantity of information required by the institute. Many companies do not prefer to take biodata as an acceptable form of candidate selection because first it doesn't provide enough space for a candidate to describe about the skills in accordance to need of the job. ये बहुत सारी कंपनीज प्रेफर नहीं करती और अब ये जो मेनी कंपनीज है ये मेनी के बाद आप मेजॉरिटी बोल लो या मेजॉरिटी के बाद आप ऑलमोस्ट बोलो, सारी जितनी कंपनीज है कोई भी प्रेफर नहीं करता है Bio-Data को, क्योंकि इसमें आपकी प्रोफेशनल रिलेटेड इंफॉर्मेशन नहीं होती, आपकी स्किल्स नहीं पता चलते, तो आपको कैसे हायर करेंगे, इसीलिए इसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। So many companies do not prefer to take biodata as an acceptable form of candidate selection because first it doesn't provide enough space for a candidate to describe about the skills and according to need of the job. तो इसीलिए highly recommended नहीं है in terms of employability. और हम इसको जल्दी से justify कर लेते हैं with its format. कितना simple सा sample है bio-data का। Name is अमोली दत्त। तो हमने देखा CV में ऐसा format नहीं था, resume में भी ऐसा format नहीं था। यहाँ पे हमने नाम को इतना highlight क्यों किया? Because it is bio-data. हम बताना चाहते हैं कैंडिडेट के बारे में। So name is this, age is this, date of birth is this, इतने बजे हुई थी, so that you can match, you know, all the kundli and whatever you guys want to. Weight is this, height, blood group, languages, hobbies, education, address, and then comes the contact details. और यहाँ पे mother, father, siblings, family की details आ गई हैं photograph के नीचे, and expectation. I am looking for the perfect gentleman who respects our elders, has a deep sense of responsibility towards the family, and also knows how to lead a productive and happy life. I expect him to appreciate my lifestyle choices and support me in whatever I do in the future. He should be a non-smoker. तो ये कितने अच्छे से मिस अमोली दत्त ने अपने बारे में लिखा है जो वो एक्सपेक्ट करती हैं फ्रॉम फ्यूचर हबी कि ऐसा ऐसा कुछ होना चाहिए। अपनी डिटेल्स बताई, फैमिली के बारे में बताएँ and last expectation. So biodata का जो पर्पस था अब सिर्फ यही तक कंफाइन हो गया है, नो लेस नो मोर, इसका और कहीं भी कोई यूज नहीं आता है। सो, अब हम तीनों चीज़ों को जल्दी से समराइज करते हैं, CV, resume और Bio-Data. तो CV में हमने क्या देखा, CV क्यों होता है? CV is just for the freshers, और फ्रेशर्स को जब अपनी लाइफ के बारे में, एकेडमिक चीज़ों के बारे में कुछ बताना होता है, अचीवमेंट्स के बारे में रिवॉर्ड्स के बारे में, अवार्ड्स के बारे में अपने, या फिर उन्होंने कहीं पे इंटर्नशिप करी है, कोई छोटी सी ट्रेनिंग करी है, कोई सेमिनार अटेंड करा, कोई वर्कशॉप, तो वो सारी चीज़ें वो बता सकते हैं थ्रू द CV. CV की लेंथ थ्री टू सिक्स पेजेस होती है, जहाँ पे कंप्लीट इंफॉर्मेशन होती है अबाउट अ कैंडिडेट्स लाइफ। ये फर्स्ट टाइम जॉब के लिए फ्रेशर अप्लाई करता है फॉर CV, करिकुलम वाइटे जिसे बोलते हैं। नेक्स्ट इज resume. तो resume का मेजर पर्पस क्या होता है? एक्सपीरियंस कैंडिडेट देता है, या फिर वो कैंडिडेट्स जहाँ पे जो एम्प्लॉयर्स होते हैं उनकी रिक्वायरमेंट स्किल्स के लिए होती है, पर्टिकुलर स्किल सेट रिक्वायर्ड रहता है, तो जहाँ पे स्किल्स को जस्टिफाई करना हो वहाँ पे हम resume का यूज़ करते हैं। प्रोबेबली वो एक्सपीरियंस कैंडिडेट ही कर सकता है। देन कम्स, हाँ, इसकी लिमिट कितनी होती है? मिनिमम वन हो सकती है, मैक्सिमम थ्री, बिकॉज resume बहुत ही समराइज्ड वे होता है आपकी प्रोफेशनल स्किल्स बताने के लिए, आपकी एक्सपर्टीज बताने के लिए, आपका नंबर ऑफ इयर्स एक्सपीरियंस बताने के लिए। लास्ट कम Bio-Data. Bio-Data एक बहुत ही इनफॉर्मल इंफॉर्मेशन देने का सोर्स होता है जिसमें कैंडिडेट की पर्सनल इंफॉर्मेशन होती है, like name, age, colour, caste, creed, so on and so forth, जिसमें फोटोग्राफ, फोटोग्राफ तो तीनों में रहती है। आप चाहो अगर CV में नहीं भी लगाना so it's okay, but professional sound करता है तो फोटोग्राफ तीनों फॉर्मेट्स में होती है। तीनों को कोशिश करिए कि कम से कम वर्ड्स में समराइज करने की। That's all about the crisp difference between CV, resume and bio-data. So I hope bio-data. So I hope uh, you find the information uh, quite attractive and very easy to understand. If there is any query, any question rela- related to bio-data, CV or resume, you can text me in the comment section and you'll definitely get the reply. यहाँ तक के लिए अब हम जल्दी से समझते हैं कि इन तीनों में मेजर डिफरेंस बहुत ही क्रिस्प वे में, और फिर इस वीडियो को वाइंड अप करेंगे। So here we go with reading the difference between the three formats. CV और curriculum vitae is the longest of all formats. It uses to write in detail about life events. It generally used by fresh graduates or someone who is changing their line of career or for academic requirements. And the documents within 3 to page. अब इसकी लिमिट कितनी होती है? थ्री टू सिक्स पेजेस की। It is accompanied by a cover letter. Cover letter हम resume में भी डालेंगे और कोशिश करिए Bio-Data में भी अगर इंक्लूड कर सकते हो। It sounds very sophisticated and very professionalism. Now uh, accompanied by a cover letter which covers the gist of the CV. तो content generalizes and not tailor made. Content जो होता है CV का वो जनरल होता है, कस्टमाइज नहीं होता है। As per the job requirement आप इसको चेंज बार-बार नहीं करते हो, फिक्स्ड रहता है और ऐसा ही चलता रहता है। बट जो आपका resume होता है वो बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है, रिक्वायरमेंट के हिसाब से चेंज करते रहते हो।
The content generalize, uh, generalizes and not tailor-made for different companies. It serves to give an overall picture of the person rather than identifying certain skill set required for the job. तो जो हमने अभी-अभी मैंने आपको पढ़ाया, बताया, उसको जल्दी से हमने CV में summarize कर लिया। अब प्रोसीड करते हैं with resume. Mean summary, and it is the shortest of all the formats. It hardly extends beyond one page, maximum one रखिए। It generally used in the industry due to convenience of skimming through details and identifying the right candidate for further stages of qualification in the shortest period. इसका major purpose होता है HRs को, uh, human resource recruiters को facilitate करने के लिए, ताकि कम से कम समय में वो relevant candidates की information को skim कर लें और उनको shortlist कर लें। Unlike a CV, it has a lots of format and it customizes according to the requirement of the job. ये job के हिसाब से आप इसको change कर सकते हो। आपको लगता है कहीं पे मुझे add करना है, कहीं पे कुछ minus करना है, so you are all free to do that. It uses by those, it, it is used by those people who already have job experience and are currently hunting for another job. ये majorly experienced candidates के through use किया जाता है जिनको already work experience होता है but switch करना चाहते हैं या एक नए type की job में जाना चाहते हैं जहाँ पे वो अपने particular skills बता रहे हैं, तो वहाँ पे ये लोग resume का use किया जाता है। Heading with the next one. Bio-data stands, stands for biographical data. It consists of personal information, name, age, sex, date of birth, other sensitive information. It is used, uh, its usage is nowadays limited to government institutions where one expects to submit such information. Bio-data makes it easy to collect such data as they are simple in format and can be easily checked either manually or with the help of a computer. पहले कुछ government institutes इसको prefer करते थे because बहुत easy format होता था, बहुत easy to understand होता था, but अब government institutions भी इसको recommend नहीं करते हैं। अब जो formally accept किया जाता है professional purpose के लिए, that is just CV और resume in other case. That's it. Biodata का सिर्फ एक ही purpose है, that is for the marriage purpose. Now here we end with this entire, uh, discussion of the difference between curriculum vitae, resume and biodata. I hope you find the video very informative. If really, please do hit subscribe button and don't forget to like, share and comment if anything required. Thank you very much for watching the channel.